नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। हमारा जो टॉपिक चल रहा था मध्य प्रदेश में नदियाँ, उससे संबंधित यह पार्ट फोर है। इसके पहले हमने पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री भी जो है इस चैनल पर अपलोड कर दिया गया है, तो उन वीडियो को भी आपने नहीं देखा हो तो जाकर जरूर देखिएगा। साथ ही इस वीडियो में भी लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर है कि एक प्रमुख शहर जिसमें से शिप्रा नदी आपकी गुजरती है। चार ऑप्शन है उज्जैन, मुरैना, ग्वालियर या सागर। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है आपका ऑप्शन ए, उज्जैन से जो है आपकी शिप्रा नदी गुजरती है। या इस प्रकार से भी क्वेश्चन आ सकता है कि जो उज्जैन शहर है वह किस नदी के तट पर स्थित है, तो वह शिप्रा नदी के तट पर स्थित है। उज्जैन मध्य प्रदेश राज्य का एक प्रमुख शहर है जो शिप्रा नदी के किनारे आपका बसा हुआ है। यह विक्रमादित्य के राज्य की राजधानी थी। इसे कालिदास कालिदास की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर हर बारह वर्ष में सिंहस्थ कुंभ का मेला लगता है। साथ ही भगवान शिव के जो बारह ज्योतिर्लिंग है उसमें से एक महाकाल इस नगरी में भी आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि इंदौर जो है किन दो नदियों के संगम पर आपका स्थित है। चार ऑप्शन है नर्मदा और ताप्ती, सिंधु और शिप्रा, शिप्रा और केन, खान और सरस्वती। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है खान और सरस्वती के संगम पर जो है आपका इंदौर बसा हुआ है। या इंदौर में किन दो नदियों का संगम की जगह है, तो खान और सरस्वती जो नदियां हैं उनका संगम आपका इंदौर में होता है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। इंदौर रानी अहिल्याबाई होलकर के राज्य में इस शहर की योजना बनी और इसका निर्माण हुआ था। इस शहर का नाम अठारहवीं सदी के इंदेश्वर मंदिर के नाम से पड़ा है। यह शहर सरस्वती और कान्हन जिसे खान नदी के किनारे बसा है। इंदौर को मध्य प्रदेश का दिल या हृदय प्रदेश के नाम से, मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश के नाम से जाना जाता है और इंदौर को जो है मध्य प्रदेश का दिल भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है कि मध्य प्रदेश में सबसे महत्वपूर्ण नदी द्वीप कौन सा है। चार ऑप्शन है काल भैरव, ओंकारेश्वर, बाणगंगा या नौरादेही। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है ओंकारेश्वर जो नदी द्वीप है वह मध्य प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण नदी द्वीप है। और किस जिले में स्थित है, तो यह जो है आपका मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में स्थित है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो यह जो नदी द्वीप ओंकारेश्वर में है और यह आपका खंडवा में नर्मदा के तट पर स्थित है। यहाँ पर महादेव का मंदिर, आदि शंकराचार्य की गुफा है, सिद्धनाथ का मंदिर, ममलेश्वर मंदिर, ओंकारेश्वर का मंदिर आदि दर्शनीय स्थल है। ओंकारेश्वर का प्राचीन नाम क्या था, तो इसका प्राचीन नाम आपका मानधाता था। देश के द्वादश या बारह ज्योतिर्लिंग में से भी इसकी जो है आपकी गणना की जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि नर्मदा अपने दोनों तरफ संगमरमर को काटकर एक सक्रिय घाटी में सिकुड़ जाती है, इसे निम्न जिले में देखा जा सकता है। यानी कि इस प्रकार का दृश्य जो है निम्नलिखित में से किस जिले में हम देख सकते हैं, तो यहाँ पर चार ऑप्शन है उज्जैन, रतलाम, धार या जबलपुर। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है जबलपुर में इस प्रकार का दृश्य जो है हम देख सकते हैं। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। नर्मदा से तेरह किलोमीटर दूर स्थित मध्य प्रदेश का जबलपुर नगर संगमरमर की चट्टानों के लिए भी जो है आपका पहचाना जाता है। वास्तव में जबलपुर के समय पे भेड़ाघाट स्थल भी है और यहाँ पर धुआंधार जलप्रपात भी है। यहीं पर संगमरमर की चट्टानों का विशाल समूह है और इस प्रकार का दृश्य भी जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि जो नर्मदा नदी की जो घाटी है, जो है एक सकरी घाटी में यहाँ पर प्रवाहित होती है। अगला क्वेश्चन यहाँ, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी की बात करें तो वह है आपकी नर्मदा नदी। इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो मध्य प्रदेश के अमरकंटक का जो पुष्पराजगढ़ तहसील है वहाँ से होता है। तो अनूपपुर जिले के पुष्पराजगढ़ तहसील के अमरकंटक से जो है नर्मदा नदी का आपका उद्गम होता है। कुल लंबाई की बात करें 1312 किलोमीटर और मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई आपकी 177 किलोमीटर है। देश की पांचवी सबसे बड़ी नदी है और मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी नर्मदा नदी को आपका कहा जाता है। वहीं देश का दूसरा सबसे ऊंचा बांध सरदार सरोवर बांध जो है आपका नर्मदा नदी पर ही बना हुआ है और किस राज्य में स्थित है तो वह जो है आपका गुजरात में स्थित है। चलिए देखते हैं यहाँ पर इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है। तो 1312 किलोमीटर लंबी है, 1077 किलोमीटर इसका जो क्षेत्र है हमारे मध्य प्रदेश में है और कहाँ पर गिरती है तो खंबात की खाड़ी जो कि आपके गुजरात में है यहाँ पर गिरती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है कि मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच सीमा बनाने वाली नदी कौन सी है? चार ऑप्शन है, चंबल, सिंध, यमुना या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है चंबल नदी मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच जो है आपकी प्राकृतिक सीमा का निर्माण करती है। अगर आपसे पूछा जाए कि जो चंबल नदी है इसकी कुल लंबाई कितनी है तो नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है। इसका उद्गम कहाँ से होता है तो जानापाव पहाड़ी महू इंदौर से जो है इसका आपका उद्गम होता है। और कहाँ पर मिलती है तो इटावा के समीप यमुना नदी में जो है आपकी मिल जाती है। इसी पर जो है आपका चुलिया जलप्रपात भी स्थित है। गांधी सागर जो परियोजना है इसी पर है। जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर कुछ प्रमुख परियोजना है आपकी चंबल नदी पर स्थित है। साथ ही जो चंबल नदी है इसके द्वारा जो महाखड्ड बनाए जाते हैं उसके लिए भी जो है इसको जाना जाता है, या इसके द्वारा बीहड़ का निर्माण जो चंबल मुरैना वाला क्षेत्र है वहां पर किया जाता है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सरस्वती और खान किसकी सहायक नदियां है? तो अभी हाल ही में हमने पढ़ा था कि सरस्वती और खान नदियों का जो है संगम कहाँ पर होता है, तो इन दोनों का संगम जो है आपका इंदौर में होता है। लेकिन इस क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि सरस्वती और खान जो है किसकी सहायक नदियां है, तो यह जो है आपके शिप्रा नदी की सहायक नदियां है। तो सरस्वती और खान किसकी सहायक नदी है? शिप्रा नदी की सहायक नदियां है। शिप्रा नदी की बात करें कि इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो इसका उद्गम एक जगह है जिसका नाम है काकड़ी बर्री, यहाँ से जो है इसका उद्गम होता है। और ये जगह कहाँ पर स्थित है तो यह भी आपके महू इंदौर में जो है स्थित है। और इसकी कुल लंबाई की बात करें तो एक सौ पंचानवे किलोमीटर जो है शिप्रा नदी की आपकी कुल लंबाई है। और मंदसौर में जो है यह आपकी चंबल नदी से मिल जाती है। तो इस प्रकार सरस्वती और खान किसकी सहायक नदी है तो शिप्रा की, और शिप्रा किसकी सहायक नदी है तो यह जो है आपकी चंबल की सहायक नदी है।
चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, केवई और जोहिला नदियों में क्या समानता है? चार ऑप्शन है, दोनों नर्मदा की सहायक नदी है, लेकिन जो जोही यहाँ पर जो ऑप्शन है यह हमारा गलत बनता है, क्योंकि जो जोहिला है आपकी यह जो है नर्मदा की सहायक नदी नहीं है। दोनों का उद्गम स्थान मैकाल पहाड़ी से होता है, तो यह जो है हमारा ऑप्शन भी है यहाँ पर राइट आंसर बनता है। यानी कि दोनों नदियाँ केवई और जोहिला की बात करें तो इन दोनों का जो उद्गम है मैकाल पहाड़ी से होता है। चलिए देख लेते हैं इनसे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले के अमरकंटक की मैकाल पहाड़ी से निकलने वाली जोहिला नदी सोन नदी की आपकी सहायक नदी है, जबकि छत्तीसगढ़ राज्य के कोरिया जिले से निकलने वाली केवई नदी का जो उद्गम स्थल भी है मैकाल पर्वत श्रृंखला में ही था, में ही है तथा केवई भी सोन की सहायक नदी है। तो दोनों आपकी किसकी सहायक नदी है? तो यह दोनों जो है आपकी सोन नदी जिसका उद्गम अमरकंटक से होता है उसकी आपकी सहायक नदियाँ है, और साथ ही एक कहाँ की नदी है तो एक छत्तीसगढ़ राज्य के कोरिया जिले से निकलती है और दूसरी जो है हमारे यहाँ अमरकंटक से ही निकलती है। यह दोनों जो है आपकी मैकाल श्रेणी से इन दोनों का उद्गम होता है। तो इन दोनों का नाम, इनका उद्गम कहाँ से होता है और यह किसकी सहायक नदियाँ है, यह तीनों बातें हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पेंच एक नदी है जो निम्नलिखित नदी से जुड़ती है। चार ऑप्शन है यमुना, गंगा, गोदावरी या चंबल। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है पेंच नदी जो है आपकी गोदावरी से नदी से जुड़ती है, या इस प्रकार से कहा जा सकता है कि पेंच जो है आपकी गोदावरी नदी की सहायक नदी है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। पेंच नदी मध्य प्रदेश राज्य के छिंदवाड़ा जिले की तहसील जुन्नारदेव से लगे सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के दक्षिण पठार से आपकी निकलती है। तो इसका उद्गम किस जिले से होता है? छिंदवाड़ा जिले से होता है। वहां पर एक तहसील है जिसका नाम है जुन्नारदेव, वहां पर सतपुड़ा श्रेणी जो है उसके दक्षिणी भाग से आपकी निकलती है तथा परातिया, छिंदवाड़ा, माचागोरा बांध से होती हुए झिलमिली चांद तथा आगे सिवनी जिले में पेंच राष्ट्रीय उद्यान से होते हुए महाराष्ट्र नागपुर के तोतला डोह बांध से होते हुए यह नदी जो है कानहन कन्हान नदी में जो है आपकी मिल जाती है। तो यह थी आपकी यहाँ पर पेंच नदी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि रानी अवंती बाई लोधी सागर नदी परियोजना जो है आपकी किस नदी पर स्थित है? तो यह जो है आपकी नर्मदा नदी पर स्थित है। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। रानी अवंती बाई लोधी भारत के प्रथम स्वाधीनता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली मध्य प्रदेश के रामगढ़ की वीरांगना थी। उन्हीं के नाम पर जबलपुर के निकट बरगी गांव में नर्मदा नदी पर आपका बरगी बांध के विशाल जलाशय का नाम रानी अवंती बाई लोधी सागर रखा गया है, जिसकी लंबाई आपकी चौहत्तर किलोमीटर है। तो देखिए कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है आपका जबलपुर में स्थित है और इसे जो है आपका बरगी बांध के नाम से भी जाना जाता है। तो बरगी बांध पूछा जाए या रानी अवंती अवंतीबाई लोधी बांध या सागर दोनों पूछा जाए तो दोनों आपका नर्मदा नदी पर स्थित है और कहाँ पर किस जिले में है तो आपके जबलपुर में है। ध्यान रखिएगा इन दोनों एक ही नाम है, या, या तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि बरगी परियोजना या फिर इसका दूसरा नाम रानी अवंतीबाई लोधी परियोजना।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि कछुए की दुर्लभ प्रजातियाँ किस नदी में आपकी पाई जाती है? चार ऑप्शन है चंबल, सोन, जामनी या कुंवारी। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है सोन नदी में जो कछुए की दुर्लभ प्रजातियाँ है वह आपकी पाई जाती है। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। तो मध्य प्रदेश के सीधी शहडोल जिले में घड़ियालों के संरक्षण के लिए सोन नदी पर बने सोन अभ्यारण्य में कछुओं की दुर्लभ प्रजाति आपकी पाई जाती है। कछुए या कर्म टेस्टनीज नामक सरीसृपों सरीसृपों के जीव वैज्ञानिक गण के सदस्य होते हैं। विश्व में स्थलीय कछुओं और जलीय कछुओं दोनों की कई जातियां जो है आपकी पाई जाती है। तो इस प्रकार जो मध्य प्रदेश की सोन नदी है वहां पर घड़ियालों का जो है संरक्षण आपका जो सोन अभ्यारण्य है उसमें किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि किस स्थान पर बेतवा नदी यमुना से मिलती है? चार ऑप्शन है हमीरपुर, उज्जैन, शाजापुर या मान। तो इसका आपका राइट आंसर बनता है हमीरपुर, जो कि आपके उत्तर प्रदेश में एक जगह है। यहाँ पर बेतवा नदी जो है आपकी यमुना नदी से मिलती है। वहीं अगर यहाँ पर बात करें कि जो बेतवा नदी है इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो कुमरा गांव रायसेन से जो है इसका उद्गम होता है। इसे मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है। और किस आधार पर मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है, तो प्रदूषण के आधार पर इसे मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है। और कहाँ पर मिलती है, तो हमीरपुर के निकट यमुना नदी में यह आपकी मिल जाती है। और इसका जो पौराणिक नाम था वह आपका वेत्रवती था। तो यह थी बेतवा नदी से जुड़ी आपकी जानकारी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि जब हार्ड और सॉफ्ट चट्टानें वैकल्पिक व्यवस्थित हो तब नर्मदा और ताप्ती जैसी नदियां इन चट्टानों के माध्यम से प्रवाहित होती है और सॉफ्ट चट्टानों को नष्ट करने की कोशिश करती है। इस सुविधा को क्या कहा जाता है? तो इस प्रकार जो है आपका यह कहलाता है ब्लॉक पर्वत। Option A sorry option B जो है यहाँ पर राइट आंसर बनेगा आपका। इस प्रकार जो है आपकी दरार घाटियाँ कहलाती है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी नर्मदा एवं ताप्ती की दरार घाटियों के बीच राजपीपला पहाड़ी, महादेव पहाड़ी एवं मैकाल श्रेणी के रूप में पश्चिम से पूर्व की ओर विस्तृत होती है। पूर्व में इसका विस्तार छोटा नागपुर पठार तक है। वास्तव में जब हार्ड और सॉफ्ट चट्टानें वैकल्पिक व्यवस्थित हो तब नर्मदा और ताप्ती जैसी नदियां इन चट्टानों से प्रवाहित होती है और सॉफ्ट चट्टानों को नष्ट करने की कोशिश करती है। तो इस स्थिति को आपका दरार घाटियां कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि चूलिया जो है एक क्या है? चार ऑप्शन है, सहायक नदी है, शाखा है, झरना है या आपका तीव्र है। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है चूलिया जो है आपका एक झरना है। और किस नदी पर बनता है तो या किस नदी के द्वारा इसको बनाया जाता है, तो चंबल नदी के द्वारा जो है इसका निर्माण किया जाता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। चूलिया एक झरना है जो चंबल नदी द्वारा आपका बनाया जाता है, किंतु चूलिया जलप्रपात राजस्थान के कोटा संभाग में भैंसा रोड के निकट है, न कि मध्य प्रदेश में। इस जलप्रपात की ऊंचाई आपके 18 मीटर है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि उत्तर और दक्षिण भारत के पारंपरिक पारंपरिक सीमा नदी जो है वह कौन सी थी? यानी कि उत्तर और दक्षिण भारत के बीच पारंपरिक सीमा का जो निर्धारण है किस नदी के द्वारा किया जाता है? चार ऑप्शन है सोन, नर्मदा, सिंधु या गंगा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है नर्मदा नदी के द्वारा उत्तर और दक्षिण भारत की जो पारंपरिक सीमा है उसका निर्धारण किया जाता है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी और पवित्र नदी नर्मदा का धार्मिक के साथ साथ भौगोलिक महत्व भी प्राचीन काल से बना है। मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलकर पूर्व से पश्चिम की ओर बहते हुए खंबात की खाड़ी में सामने समाने वाली नर्मदा नदी को उत्तर और दक्षिण भारत में विभाजित करने वाली पारंपरिक नदी होने का जो है आपका गौरव प्राप्त है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा झरना कौन सा है? चार ऑप्शन है लो, लोध जलप्रपात, चचाई जलप्रपात, बिशप जलप्रपात या कोटी जलप्रपात। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है चचाई जलप्रपात। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा झरना है। इसकी कुल ऊंचाई की बात करें तो इसकी कुल ऊंचाई आपकी 130 मीटर है। कहाँ पर स्थित है? तो सिरमौर में स्थित है। और यह सिरमौर आपका कहाँ पर आता है? तो ये आपका रीवा जिले के अंतर्गत आता है। तो मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा झरना कौन सा है? आपका चचई जलप्रपात है। कुल ऊंचाई 130 मीटर, सिरमौर रीवा में जो है ये आपका स्थित है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखने से पहले अगर आपसे पूछ लिया जाए कि किस नदी पर बनता है तो यह जो है आपका बीहड़ नदी में बनता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। लोकप्रिय शिव मंदिर जो कि बेतवा नदी के तट पर है, यह कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है यहाँ पर, उज्जैन, मांडू, भोजपुर या रीवा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है भोजपुर में। ऑप्शन सी जो है यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से बहने वाली बेतवा नदी के किनारे प्रसिद्ध शिव मंदिर भोजपुर में आपका स्थित है। ग्यारहवीं सदी में परमार वंश के राजा भोज द्वारा निर्मित विशाल शिवलिंग वाले इस मंदिर को उत्तर भारत का सोमनाथ भी जो है आपका कहा जाता है। इस भोजपुर मंदिर या भोजेश्वर मंदिर भी इसको कहा जाता है। कुछ विद्वान इसे भारत में सबसे पहले गुंबदीय छत वाली इमारत भी जो है मानते हैं। तो उत्तर भारत का सोमनाथ किसे कहा जाता है? तो जो आपका भोजपुर में स्थित शिव मंदिर है इसको उत्तर भारत का सोमनाथ कहा जाता है। और कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका रायसेन जिले में स्थित है। साथ ही देखिए यहाँ से अगर पूछा जाए कि यह जो है किस नदी के किनारे स्थित है तो यह आपका बेतवा नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि प्राणहिता संगम किन दो नदियों का संगम है? चार ऑप्शन है, नर्मदा तवा, काली सिंध चंबल, वेनगंगा वर्धा या कुंवारी सिंध। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है बेनगंगा और वर्धा का जो इन दोनों नदियों का जो संगम होता है उसको आपका प्राणहिता के नाम से जाना जाता है। प्राणहिता संगम मध्य प्रदेश की दो नदियों बेनगंगा तथा वर्धा के संगम स्थल को कहा जाता है।
बेनगंगा नदी मध्य प्रदेश के सिवनी जिले से निकलकर बालाघाट होते हुए महाराष्ट्र के बंदा के भंडारा तथा चोंग जिले में बहती है तथा वर्धा नदी मध्य प्रदेश के बैतूल जिले की मुल्ताई तहसील के वर्धन शिखर से निकलती है तथा लगभग तेरह किलोमीटर छिंदवाड़ा जिले की दक्षिणी सीमा बनाते हुए महाराष्ट्र में जो है आपके प्रवेश करती है। अगला यहाँ पर है कि वर्धा नदी कहाँ से निकलती है, तो वर्धा नदी का जो उद्गम है आपका बैतूल से होता है। देखिए ध्यान रखिएगा, जो वर्धा नदी है इसका भी उद्गम जो है आपका बैतूल से होता है। वहीं एक और नदी मुख्य नदी है मध्य प्रदेश की जिसका नाम है ताप्ती है, उसका भी जो है उद्गम आपका बैतूल से होता है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी। वर्धा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल जिले की मुल्ताई तहसील के वर्धन शिखर से जो है होता है। यह नदी लगभग तेरह किलोमीटर तक छिंदवाड़ा जिले की दक्षिणी सीमा बनाते हुए महाराष्ट्र में आपके प्रवेश करती है। इसकी कुल लंबाई 525 किलोमीटर तथा इसका अपवाह क्षेत्र आपका चौबीस हजार चौबीस हजार सत्तासी वर्ग किलोमीटर। वर्धा नदी महाराष्ट्र में बेनगंगा में आपके मिल जाती है। तो यह थी वर्धा नदी, इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो वर्धन शिखर है जो कि आपका बैतूल में स्थित है, यहाँ से जो है इसका उद्गम आपका होता है। अगला क्वेश्चन, होशंगाबाद किस नदी के किनारे स्थित है? चार ऑप्शन है, पार्वती, नर्मदा, बेतवा या ताप्ती। तो इसका आपका राइट आंसर बनता है बनता है होशंगाबाद जो है आपका नर्मदा नदी के किनारे स्थित है और इसका जो नाम है नर्मदापुरम करने की घोषणा हाल ही में प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान उनके द्वारा की गई है। मध्य प्रदेश का होशंगाबाद नगर पवित्र नर्मदा नदी के किनारे स्थित एक ऐतिहासिक नगर है जो वर्तमान में जिला मुख्यालय तथा संभाग मुख्यालय भी है। होशंगाबाद की स्थापना मांडू मालवा के द्वितीय राजा सुल्तान होशंग शाह गोरी द्वारा पंद्रहवीं शताब्दी के आरंभ में जो है आपकी कराई गई थी, इसीलिए इसका नाम होशंगाबाद पड़ा है। अगला यहाँ पर है कि चुलिया जलप्रपात है किस नदी पर स्थित है, तो यह आपका चंबल नदी पर स्थित है। कितना ऊंचा है, तो यह जो है आपका 18 मीटर ऊंचा है। और किस राज्य में स्थित है, तो यह आपका राजस्थान राज्य का जो कोटा जिला है वहां पर आपका यह स्थित है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मंदार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है, चंबल, काली सिंध, बेतवा या नर्मदा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है मंदार जलप्रपात जो है आपका नर्मदा नदी पर स्थित है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी, मंदार जलप्रपात नर्मदा नदी द्वारा निर्मित है। यह जलप्रपात हंडिया तथा बड़वा के मध्य स्थित है। यह नेमावर से करीब 40 किलोमीटर पर मंदार पर और पसंसा के करीब 40 40 किलोमीटर पर ददराई में नदी लगभग 12 मीटर की ऊंचाई से गिरकर इन जलप्रपातों का जो है आपका निर्माण करती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, पूरा स्थल एरन जो है किस नदी के किनारे स्थित है? चार ऑप्शन है, बीना नदी, काली सिंध नदी, तमसा नदी या नर्मदा नदी। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है पूरा स्थल जो एरन है आपका यह जो है बीना नदी पर स्थित है। और कहाँ पर स्थित है आपका एरन, तो यह जो है सागर जिले में स्थित है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी, एरन मध्य प्रदेश के सागर जिले में विदिशा के निकट बेतवा नदी के किनारे विंध्याचल पर्वतमालाओं के एक पठार में स्थित एक वैष्णव क्षेत्र है जो कि मंदिरों की एक महान श्रृंखला के रूप में जाना जाता है। बीना नदी जो है बेतवा नदी की सहायक नदी है। एरन में चार सांस्कृतिक स्तर ताम्र पाषाणकालीन और लोह युगीन तथा दो परवर्ती है। तो इस प्रकार अगर पूछा जाए कि एरन जो कि आपका ऐतिहासिक स्थल है कहाँ पर स्थित है? सागर जिले में स्थित है और यहीं से जो है आपके सती प्रथा के प्रथम साक्ष्य जो है मिले थे। और ये जो आपका एरन अभिलेख है किससे संबंधित है? तो ये एक गुप्त शासक हुए थे भानुगुप्त, उन्हीं से संबंधित जो है ये आपका एरन अभिलेख है। कहाँ पर स्थित है? तो आपका सागर में स्थित है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि मध्य प्रदेश की किस नदी को सूर्य भगवान की पुत्री कहा जाता है? चार ऑप्शन है, चंबल, ताप्ती, सोन या नर्मदा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है नर्मदा नदी को जो है मध्य मध्य प्रदेश की जो नर्मदा नदी है इसको सूर्य भगवान की पुत्री आपका कहा जाता है। इसका उद्गम कहाँ से होता है? अमरकंटक से होता है। साथ ही यहाँ पर इसकी बात करें, सॉरी यहाँ पर इसका राइट आंसर आएगा आपका ताप्ती नदी को। सूर्य भगवान की जो पुत्री है आपका यहाँ पर ताप्ती नदी को कहा जाता है। ताप्ती नदी का जो उद्गम है मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई नामक स्थान से होता है। हिंदू मान्यता के अनुसार ताप्ती को सूर्य भगवान की पुत्री भी आपका कहा जाता है तथा इसे शनि की बहन भी कहा जाता है। जबकि चंबल को आपकी चम, चरम चम, चरमावती तथा नर्मदा को नर्मदा को जो है प्रदेश की जीवनदायिनी नदी कहा जाता है तथा सोन नदी को आपका स्वर्ण नदी के नाम से जाना जाता है। तो यह था हमारा आज का जो पार्ट फोर मध्य प्रदेश में नदियों से संबंधित हमारा जो भाग चल रहा था उससे संबंधित यह भाग था। तो इसी के साथ हमारा आज का ये जो वीडियो है कंप्लीट होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, साथ ही अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you very much.